हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम देखेंगे कि एसिटाइल को ए किस तरीके से माइटोकॉन्ड्रिया से साइटोप्लाज्म में ट्रांसपोर्ट होता है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि एसिटाइल को ए की रिक्वायरमेंट क्यों है, क्योंकि वो फैटी एसिड बनाने का सबसे स्टार्टिंग मॉलिक्यूल है, इसलिए एसिटाइल को ए की रिक्वायरमेंट है। और एसिटाइल को ए जो है वो ज़्यादा अमाउंट में माइटोकॉन्ड्रिया में ही होता है, तो इसलिए एसिटाइल को ए को माइटोकॉन्ड्रिया से साइटोप्लाज्म में आना होगा। अब माइटोकॉन्ड्रिया की जो मेम्ब्रेन है, इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन, वो एसिटाइल को ए के लिए और कोएंजाइम के लिए फ्रीली परमिएबल नहीं है, डायरेक्टली वो पास थ्रू नहीं कर सकते। तो इस वजह से क्या है कि एसिटाइल को ए ऑक्सैलो एसिड के साथ कंबाइन होके और वहाँ सिट्रेट बनाएगा। ये सब रिएक्शन माइटोकॉन्ड्रिया में होगी। जैसे सिट्रेट बनेगा तो सिट्रेट वहाँ से ट्रांसपोर्ट हो जाएगा। एक ट्रांसपोर्टर चाहिए, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड ट्रांसपोर्टर, वो सिट्रेट को साइटोप्लाज्म में ट्रांसपोर्ट कर देगा और उसके एक्सचेंज में मैलेट वहाँ चला जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे एक चीज़ देखेंगे कि वहाँ जैसे ही साइटोप्लाज्म में सिट्रिक एसिड आएगा, उसको सिट्रेट भी बोलते हैं, आप जानते हैं वो, तो जैसे ही आएगा तो वहाँ पे आप देखेंगे कि एटीपी सिट्रेट लाइज एंजाइम रहेगा, वो सिट्रेट को ऑक्सैलो एसीटेट और एसिटाइल को ए में कन्वर्ट कर देगा और ऑक्सैलो एसीटेट स्टूडेंट वा, वापस से मैलेट शटल के थ्रू माइटोकॉन्ड्रिया में चला जाएगा। यहाँ पे हमारा जो इम्पोर्टेंट मॉलिक्यूल है वो एसिटाइल को ए है, वो एसिटाइल को ए नाउ अब वो साइटोप्लाज्म में। अब ये एसिटाइल को ए किस तरीके से फैटी एसिड बनाएगा वो अब अभी देखते हैं। स्टूडेंट हम फर्स्ट स्टेप में देखेंगे कि किस तरीके से एसिटाइल को ए कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कंबाइन होता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ एसिटाइल को ए कंबाइन होता है तो इस प्रोसेस को हम कार्बोक्सिलेशन बोलेंगे और बोल सकते हैं कार्बोक्सिलेशन ऑफ एसिटाइल को ए। तो इस स्टूडेंट इस आ, जो स्टेप में क्या होता है कि एसिटाइल को ए कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कंबाइन होता है और मैनोलाइल को ए बनाता है। तो इस प्रोसेस में हमें एक एटीपी की ज़रूरत रहेगी। इसके अलावा यहाँ पे एक बायोटीन की ज़रूरत रहेगी जो कि CO2 को कैरी करता है। स्टूडेंट आप देखेंगे step number second. So step number second में क्या होगा कि ये स्टेप दो स्टेप में होने वाली है। नंबर वन स्टेप में क्या होगा कि एसिटाइल को ए एसीपी के थ्रू सिस्टिनाइल एसएस ग्रुप पर ट्रांसफ़र होगा।
उसके लिए हमें एक एंजाइम चाहिए जिसका नाम है एसिटाइल ट्रांस एसाइलेज। सो जैसे ही ये जो एसिटाइल को ए सिस्टिनाइल ग्रुप पर ट्रांसफ़र होगा तो को एंजाइम वहाँ से रिलीज़ हो जाएगा। तो फाइनली हमारे पास प्रोडक्ट जो आएगा वो प्रोडक्ट रहेगा एसिटाइल का जो एस ग्रुप है उससे सिस्टिनाइल अटैच रहेगा, ठीक है। फिर आप क्या देखेंगे कि सेकंड स्टेप में क्या होने वाला है। सेकंड स्टेप में student third carbon three carbon का मेनोलाइल को ए वो A C P S H group पर ट्रांसफ़र होगा, जिससे कोएंजाइम रिलीज हो जाएगा। यहाँ पे हमें जो एंजाइम चाहिए वो है मेनोलाइल ट्रांस एसाइलेज। सो फाइनली क्या होगा कि आपके पास मेनोलाइल एस सी पी ग्रुप से अटैच हो गया, उसके एस एच ग्रुप से। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि दोनों जो आपके मॉलिक्यूल है, स्टार्टिंग मॉलिक्यूल, वो अटैच हो चुके हैं। अब ये जो एक एंजाइम से अटैच है, fatty acid synthase enzyme complex से, जो कि डायमर है, आप देख सकते हैं दो एंजाइम है, डायमर टू एंजाइम। तो आप इस जो प्रोडक्ट को एसाइल मेनोलाइल एंजाइम बोल सकते हो, ठीक है। अब, अब स्टेप नंबर थर्ड होने वाला है। आपके पास जो अभी प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट में आपके पास फैटी एसिड सिंथेस एंजाइम के दो एंजाइम मौजूद है और उसके अलावा फाइव कार्बन है, टू एसिटाइल को ए के और थ्री मेनोलाइल को ए के। सो स्टेप नंबर थर्ड बहुत ही क्रूशियल है। इसमें क्या होगा स्टूडेंट कि एक तो सी ओ टू रिलीज हो जाएगा, साथ में जो सिस्टिनाइल एस एच ग्रुप है वो भी रिलीज होगा। तो स्टेप नंबर थर्ड के लिए स्टूडेंट आपको जो एंजाइम चाहिए उस एंजाइम को आप कंडेंसिंग एंजाइम भी बोल सकते हैं और कीटो एसाइल सिंथेस भी बोल सकते हैं। सो स्टूडेंट जैसे ही एंजाइम सी ओ टू और सिस्टिनिल एस एच ग्रुप को रिलीज करेगा तो आपके पास एक प्रोडक्ट बनेगा जिस प्रोडक्ट का नाम रहेगा बीटा कीटो एसाइल एसीपी और उसका दूसरा नेम आप उसको एसिटो एसाइल एसीपी भी बोल सकते हैं। सो, ये स्टेप नंबर थर्ड यहाँ पे आपकी कंप्लीट हो जाती है। फिर स्टेप नंबर फोर की बात करते हैं। अब स्टेप नंबर फोर में क्या होगा कि रिडक्शन होगा। सो, रिडक्शन के लिए आप किस चीज़ का रिडक्शन होने वाला है, एन ए डी पी एच जो कि एन ए डी पी में कन्वर्ट होगा। और यहाँ पे एक एंजाइम रिक्वायरमेंट है जिस एंजाइम का नाम है beta keto acyl reductase. So finally क्या होगा, रिडक्शन अब यहाँ पे कीटो ग्रुप का होने वाला है क्योंकि स्टेप नंबर थर्ड में हमारे पास बीटा कीटो एसाइल एसीपी है, तो वहाँ पर जो कीटोन ग्रुप है वो उसका रिडक्शन होगा जो हाइड्रोजन NADPH से रिलीज़ हो रहा है। तो स्टूडेंट जैसे ही उसका रिडक्शन होगा तो वो हाइड्रोक्सिल ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि OH ग्रुप बन रहा है CO group से। सो, आपके पास जो प्रोडक्ट आने वाला है उस प्रोडक्ट को आप बोलेंगे बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटराइल ACP और उसका दूसरा name beta hydroxy acyl ACP भी बोल सकते हैं, क्योंकि ब्यूटेराइल को आप acyl, acyl means number of carbon two से मोर रहते हैं, तो आप उसको I P S C name से भी बोल सकते हैं और कॉमन नेम से भी बोल सकते हैं। फिर स्टूडेंट क्या होगा स्टेप नंबर फाइव में? स्टेप नंबर फाइव स्टूडेंट आपकी डिहाइड्रेशन है। डिहाइड्रेशन में जो आपका प्रोडक्ट है बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटराइल ACP और कह लीजिए कि बीटा हाइड्रोक्सी एसाइल ACP, इससे वाटर रिलीज होगा और इस वाटर रिलीज कराने के लिए जो एंजाइम चाहिए वो डिहाइड्रेटेज एंजाइम है। सो फाइनली अब आपके पास प्रोडक्ट आने वाला है ट्रांस इनोइल ACP और इसको इनोइल ACP भी बोल सकते हैं।
फिर स्टूडेंट स्टेप नंबर सिक्स में क्या होगा वो देखते हैं।
अगेन रिडक्शन होगा, इसमें अब रिडक्शन होगा तो फिर हमें NADPH चाहिए और NADPH NADP में कन्वर्ट हो जाएगा, इसका रिडक्शन हो जाएगा। यहाँ पे जो हमें एंजाइम चाहिए वो इनोइल रिडक्टेज चाहिए। जैसे ही आ, इसका रिडक्शन होगा तो हमें ब्यूटेराइल ACP product बनेगा या हम उसको एसाइल ACP भी बोल सकते हैं। अब स्टूडेंट आप क्या देख रहे हैं कि आपके पास एक फोर कार्बन का एक कंपाउंड आया है। अब इस फोर कार्बन के कंपाउंड से तो आपको फैटी एसिड इतना ज़्यादा मिलेगा नहीं, तो ये जो step number third, fourth, fifth और सिक्स्थ ये कंटिन्यूअसली रिपीट होगी। ये जब तक रिपीट होगी जब तक पाल्मिटिक एसिड ना बन जाए। तो स्टूडेंट आपने देखा कि स्टेप नंबर जो हमने फर्स्ट ये एक बार जो साइकिल कंप्लीट हुआ उसमें हमारे पास जो कंपाउंड बना वो कंपाउंड फोर कार्बन का था। तो पाल्मिटिक एसिड बनाने के लिए हमें सिक्सटीन कार्बन चाहिए, तो इसलिए ये जो साइकिल है वो सेवन टाइम होगा और सिक्स टाइम रिपीट होगा। फर्स्ट टाइम तो हो गया कंप्लीट होगा, फिर जो सिक्स टाइम ये रिपीट होगा step number third to step number six. So इससे क्या होगा कि हमें फाइनली जो प्रोडक्ट मिलेगा वो पाल्मिटिक एसिड मिलेगा। पाल्मिटिक एसिड बनने से पहले हमें वहाँ पे लास्ट में स्टेप नंबर सेवन होगा, वहाँ पे एक एंजाइम की ज़रूरत रहेगी जिसे थियोएस्टरेज बोलेंगे, और वहाँ पे एक वाटर मॉलिक्यूल एडिशन की भी रिक्वायरमेंट रहेगी। तो इस तरीके से स्टूडेंट आपने देखा कि किस तरीके से पाल्मिटिक एसिड बन गया।
अब स्टूडेंट हम आगे ये देखेंगे किस तरीके से फैटी एसिड का रेगुलेशन होता है। रेगुलेशन ऑफ पीएच में हम दो टर्म्स देखेंगे। तो फर्स्ट वन है short term M. Short term M में आप क्या देखेंगे कि फैटी एसिड का जो फॉर्मेशन है वो मोस्टली तभी हमारी बॉडी में होता है जब कार्ब कार्बोहाइड्रेट की अमाउंट बहुत ज़्यादा होती है और फैटी एसिड की अमाउंट बहुत लो होती है। इस कंडीशन के अंदर हमारी बॉडी के अंदर फैटी एसिड की फॉर्मेशन होती है। फिर आप देखेंगे कि जब कार्बोहाइड्रेट की अमाउंट ज़्यादा रहेगी तो सिट्रेट जो है वो साइटोप्लाज्म में अवेलेबल रहेगा अबंडेंटली, और इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट रेगुलेटरी फैक्टर्स हैं वो भी अवेलेबल रहेंगे, like ATP citrate lyase enzyme वो अवेलेबल रहेगा। तो ये जो है किस कंडीशन में रहेंगे जब वेल फेड कंडीशन रहेगी, मीन्स जो बॉडी के अंदर कार्बोहाइड्रेट की अमाउंट ज़्यादा रहेगी और कार्बोहाइड्रेट की अमाउंट ज़्यादा रहेगी तो ही, तब ही आप देखेंगे कि एसिटाइल को ए और एसिटाइल को ए के अलावा आप देखेंगे कि सिट्रेट भी साइटोप्लाज्म में अवेलेबल रहेगा। फिर इसके बाद स्टूडेंट यहाँ पे आपको याद रहना चाहिए कि एसिटाइल को ए कार्बोक्सिलेज जो एंजाइम है वो यहाँ का आ, इस प्रोसेस का सबसे मेन एंजाइम है।
ये मेन एंजाइम क्यों है? क्योंकि ये सिट्रेट से एसिटाइल कोए बनाता है।
और सिट्रेट जब अवेलेबल रहता है तभी ये एंजाइम जो है एसिटाइल को ए कार्बोक्सिलेज वो एक्टिवेट होता है। इसके अलावा स्टूडेंट सिट्रेट का लेवल जब हाई रहेगा तो एसिटाइल को ए और एटीपी दोनों जो है वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में रहेंगे। इसके अलावा जो शॉर्ट टर्म वो इफ़ेक्ट कोवलेंट मॉडिफिकेशन से भी रेगुलेट होता है। कोवलेंट मॉडिफिकेशन किस तरीके से होता है वो हम देखेंगे। तो इसमें दो प्रोसेस है, फॉस्फोरिलेशन और डीफॉस्फोरिलेशन। अब फॉस्फोरिलेशन किस चीज़ का? एसिटाइल को ए कार्बोक्सिलेशन का अगर फॉस्फोरिलेशन होगा तो वो इनएक्टिव हो जाएगा। और अगर उसका डीफॉस्फोरिलेशन होगा तो क्या होगा कि एसिटाइल को ए कार्बोक्सिलेज एक्टिवेट हो जाएगा। इसलिए आप देखेंगे कि फैटी एसिड सिंथेसिस जो है वो ग्लूकोज की अमाउंट जब लो रहेगी तो फॉस्फोरिलेशन जो है वो उसके चांसेस कम रहेंगे। और एक चीज़ और यहाँ पे आपको देखना है कि जो लास्ट प्रोडक्ट है पाल्मिटॉइल को ए, जो एंड प्रोडक्ट है फैटी एसिड फॉर्मेशन का, तो अगर उसकी अमाउंट अगर ज़्यादा हो जाती है तो वो भी इन एंजाइम को इनहिबिट करते हैं। तो इस तरीके से स्टूडेंट आपने देखा कि किस तरीके से शॉर्ट टर्म इफ़ेक्ट जो है वो आ, जो फैटी एसिड के फॉर्मेशन को स्टॉप करता है। अब हम देखेंगे लॉन्ग टर्म एम किस तरीके से होता है।
स्टूडेंट लॉन्ग टर्म जो कंट्रोल है फैटी एसिड का वो जीन्स पर डिपेंड करता है और जो भी एंजाइम्स फैटी एसिड को बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो एंजाइम सारे के सारे लीवर में प्रेजेंट होते हैं और जब भी कार्बोहाइड्रेट एंड एटीपी की अमाउंट ज़्यादा रहेगी तो लीवर इन जो फैटी एसिड सिंथेस एंजाइम जो कॉम्प्लेक्स है उनको बनाने में हेल्प करेगा। सो फाइनली हम ये बोल सकते हैं कि in well fed fatty acid synthesis होगा क्योंकि ये जितने भी एंजाइम्स हैं वो वेल फेड कंडीशन में ही बनेंगे। और अगर स्टारवेशन है या फिर डायबिटीज़ पेशेंट है तो उसके अंदर जो ग्लूकोज़ और एटीपी की और कार्बोहाइड्रेट की जो अमाउंट है वो प्रॉपर नहीं रहेगी। इस वजह से उनके अंदर फैटी एसिड का फॉर्मेशन हमारी बॉडी में नहीं होगा। सो, इस तरीके से लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट जो है वो फैटी एसिड सिंथेसिस को कंट्रोल करता है। Thank you.